आज हम बनाएंगे glucose syrup जो कि काफ़ी सारी मिठाइयों में यूज़ किया जाता है, जैसे डोडा बर्फ़ी हो गया या फिर जो सोन पापड़ी होता है उसमें भी यूज़ किया जाता है। इसे हम घर पर बनाना ही बताएंगे, बहुत ही आसान है ये। तो चलिए फटाफट से glucose syrup बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए कोई बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स नहीं चाहिए होते हैं। चीनी चाहिए, थोड़ा सा चुटकी भर नमक, पानी और नींबू चाहिए, नींबू का रस जो होता है। तो सबसे पहले तो हमें क्या करना है, जो चीनी है उसे डाल देना है एक सॉस पैन में, मतलब जिसमें भी आप पैन है, कढ़ाई है, कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। उसमें डाल दिए चीनी हमने ली है, ये 300 ग्राम के आसपास चीनी ली है। इसमें डाल दिया पानी, जितनी चीनी डाले उससे मतलब वन थर्ड हिस्सा पानी का डालें और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पिघलने देंगे इसे। देखिए चीनी हमारी पिघलना स्टार्ट हो चुकी है। तो इसमें चुटकी भर नमक डालना है, नमक ज़्यादा नहीं डालना है, चुटकी भर नमक डालना है ओनली। बॉयल आ चुका है, चीनी अच्छी तरह से घुल चुकी है। तो अब हम इसमें डाल देंगे नींबू का जो जूस है, वो एक नींबू का हमने जूस लिया है, वो हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उससे क्या होता है, चीनी क्रिस्टलाइज नहीं होती है जब आप इसमें नींबू डालते हैं। तो अच्छे से मिक्स कर देंगे। गैस को लो फ्लेम पर ही रखिएगा, नहीं तो इसका कलर चेंज हो जाएगा, चीनी कैरामलाइज हो जाएगी। इसका कलर चेंज हमें नहीं होने देना है। ये देखिए झाग आ चुके हैं, इसका मतलब हमारी कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है, जो कि हमें चाहिए glucose syrup के लिए। एक बार पानी में डालकर चेक कर लीजिए, यदि ये बिल्कुल फैल जाती है, पानी में घुल जाती है, तो इसका मतलब है कि अभी नहीं बना है। यदि आप जब इसे पानी में डालें और आपको लगे कि पानी में एक थक्का सा जम चुका है, सॉफ्ट सा, तो इसका मतलब बिल्कुल रेडी है। तो अभी हमने थोड़ा सा और बॉयल किया है और फिर से हमने इसमें पानी में डालकर चेक कर लेना है एक बार। तो देखिए पानी में डाल दिया है, इसे ठंडे पानी में डालिएगा, मतलब जो नॉर्मल टेम्परेचर का। ये देखिए अब इसमें आप देखिए बिल्कुल थक्का सा जमना शुरू हो चुका है, इसका मतलब बिल्कुल रेडी है। हमें यही कंसिस्टेंसी चाहिए। गैस को बंद कर देंगे, ठंडा होने देंगे और अच्छे से ठंडा होने के बाद ये देखिए इस तरह से हमारा glucose syrup बनकर रेडी है। और आप इसे एक जार में डालकर रख लीजिए। इसे आप कई महीनों तक, मतलब साल तक भी स्टोर करके रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता है। और जब भी आपको कोई मिठाई बनानी है तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। हमारे चैनल पर आप डोडा बर्फ़ी देख सकते हैं, उसमें हमने इस glucose syrup का यूज़ किया है। तो बनाकर ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल नहीं जाइएगा। तो चलिए बहुत ही जल्दी मिलते हैं एक और न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Take care, bye bye.